Ajay Devgan ने अपने अलावा किसी को भी स्ट्रॉन्ग रोल नहीं दिया। तब्बू को भी ऐसे ही रोल दिया है। तब्बू उसमें सूट, जो रोल तब्बू को दिया है वो उसमें सूट भी नहीं कर रही है। उसमें जो विलन है, इसमें जो विलन है वो भी ऐसा ही है, कैरिकेचर लगता है वो। मेकअप कर दिया उसका, उसको खतरनाक सा दिखा दिया, लेकिन वो कैरिकेचर दिखाई देता है। तब्बू इसमें फेक लगती है, वो पावरफुल नहीं लगती, विलन इसका कैरिकेचर लगता है। इस फिल्म के अंदर इतनी कमियां हैं और अजय देवगन को क्या ज़रूरत थी कि एक, एक मेल स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर की जगह तब्बू को कास्ट करने की। अजय देवगन को क्या ज़रूरत थी तब्बू को कास्ट करने की। दूसरा विलन एकदम इसका उसको अच्छा, उस विलन का रोल भी उतना लंबा नहीं है कि वो कुछ मौका मिले उसे, वो नाम के लिए विलन है बस। कैथी फिल्म के अंदर जो रोल था वो एक मेल पुलिस ऑफिसर का रोल था और एक मेल एक्टर ने किया था। उसको देख के लोगों को स्ट्रेंथ महसूस होती थी और तब्बू को देख के लोगों को वीकनेस महसूस होती है कि क्या यार ये आ गई। और तब्बू को रोल, तब्बू को डायलॉग कैसे दिए हैं, लंबे लंबे फिलोसॉफिकल डायलॉग दिए हैं, भारी भरकम डायलॉग दिए हैं जैसे पुरानी पिक्चर में होते थे। तब्बू इस फिल्म के लिए सबसे बड़ा let down गया है तब्बू। दूसरा इस फिल्म का एक्शन, इस फिल्म का एक्शन इतना अनबिलीवेबल है, इतना फेक है, इतना, इतना फेक है कि वो लगता है कि जैसे वीडियो गेम देख रहे हैं। अजय देवगन ने क्या किया है कि पुलिस वाले का जो रोल इतना स्ट्रांग होना चाहिए जिसमें एक मेल पुलिस ऑफिसर होना चाहिए, उसमें एक फीमेल पुलिस ऑफिसर बना दिया, वो भी किसको बनाया, तब्बू को। कैथी अगर राजधानी एक्सप्रेस है तो भोला फिरोजपुर जनता एक्सप्रेस है, जो सबसे खटारा गाड़ी है। जो सफ़र राजधानी एक्सप्रेस 16 घंटे में 15 घंटे में कंप्लीट करती है, वही फिरोजपुर जनता एक्सप्रेस 24, 25, 30 घंटे में कंप्लीट करती है। तो जो पैसेंजर है उनको कैसा महसूस होता है कि हमें 15 घंटे का सफ़र 30 घंटे में कराया जा रहा है, वो क्या महसूस करेंगे? वही वही पेन, वही फ्रस्ट्रेशन महसूस होती है भोला देखते।